यहां पर उणीजमी आएत में इस परकार से लिखा है इस पर इश्यू ने उनसे कहा मैं तुमसे सच-सच कहता हूं पुत्र आप से कुछ नहीं कर सकता केवल बे जो पिता को करते देखता है क्योंकि जिन-जिन कामों को वे करता है उन्हें पुत्र भी उसी रीती से करता है हमें इश्य मसी के समान होना है हालेलुया उसके वचनों को तरह सुनिए बड़े ध्यान पुर्वब उसके वचनों को तरह सुनिए इश्य मसी ने ये शब्र कहे है यहां पर वो कहता है कि मैं तुम से सच सच कहता हूँ पुत्र आप से कुछ नहीं कर सकता हूँ कि वह जो पिता को करते देखता है क्योंकि जिन जिन कामों को वह करता है उन्हें पुत्र भी उसी रीती से करता है अगर ये श्य मसी खुद्वा खुद कुछ नहीं कर सकता लेकिन वह ही कारिय कर सकता है जो पिता को करते हुए देखता है हम भी ये ये इश्य मसी कर समान है अगर उसकी आत्मा मर्मेश्व में हमारे अंदर डाली है और उसका जीवन हमें है हमें नहीं हमारे अंदर Christ in you और वो जो मसी जो की पवित्र महिमा है जो की हम में है वे हमारे मुझ में रहता है क्योंकि मैं उसमें जीवित हूँ लेकिन खुद्वा खुद है खुद्वा खुद्वा कुछ भी नहीं कर सकता उसने कहा कि पुद्वा जो कुछ पिता को करते हुए देखता है वो ही कर सकता है दूसरी शब्दों में दूसरी संधर्ब में इस मसी इस परकार से कहता है जो मैं सुनता हूँ वो ही मैं करता हूँ अल यह जो हिरती परमेश्वर में हमें इसलिए दिया है ताकि हम सीख सके कि हम अकेले में कुछ नहीं कर सकती और पिछले किरों में इस करकार से हमारे हिर्दे में शायद हुआगा कि मैं कुछ में नहीं कर सकता और मैं अंदी आंखों को खोल नहीं सकता और मैं उन बहरे कानों को खुले हुए देख नहीं सकता और एक लगने को मैं चला नहीं सकता और उस मुर्दे को मैं जीनित नहीं कर सकता और एक कैंसर के बीमारी को चक्टा होते हुए मैं नहीं देख सकता लेकिन मैं एक बिक्ती को जानता हूँ जो ये कारे को कर सकता है उसका नाम है प्रभुईश्य मसी and he lives in me and I just need to know what he is doing what he is saying I want to know the relationship with him so I hear what he is saying I see what he is doing and then I join with him and the miracles have been that I was in Bulgaria in Bulgaria में मैं था preaching वहाँ पर मैं परचार कर रहा था and I went into a little church and I preach the gospel मैंने वहाँ पर सुसमा चार का परचार उसके लिदिया में किया के वल सुसमा चार परचार याद रखें परमेशन का बचच जिस्तकार से कहता है कि सुसमा चार उधार की ओर में कुंगली कराता है वह सामर्थ है याद में के सुसमा चार में एक बहुत बड़ी सामर्थ है और वहाँ पर किसी परकार की कोई मांशी परचार नहीं एक सतर साल का एक रेक्टी वहाँ पर था और उसके तूटा हुआ हाथ था उसका वहाँ पर किसी परकार का कोई जिकर साल यह या असकतार वहाँ पर नहीं था और वहाँ पर उस हाथ के तूटने के कारण और भी मुश्किलाहतों में वह बढ़ गया था और उसके हाथ में उसके हाथ कुटने के दारण हाथ में सोजस हो गया था और उसका हाथ इतना बदू दे रहा था कि उसमें दुरगत आती थी और उसके उसके जो पटी किया हुआ था उसमें भी बहुत ही गंदा पटी उसमें को लगाया हुआ था और उस ड़न किसे वो बिक्ती पीडी था और मरने पर था और उसके हाथ में बहुत सारी दुर बलताए थी और उसके हाथ में ऐसा सूजन हो गया था साथ साथ में उसमें डैंगे रंके, हरे रंके, पीले रंके इस पर कार का रंका उसके हाथ हो गये थी और उसके जो उंगलिया थी वो भी सुच गए गए वो कुछ भी ने कर सकता था लेकिन मुझे पता था कि हमारा एक परमेश्वर है और उस विश्वास के साथ वो आ गया और उसने अपने हाथ को आगे की और बढ़ाया और मैंने उसके हाथ को देखा जो कि बिल्कुल इस परकार से बेश्वर हो गया था और मैंने केवल उसके हाथ को बिल्कुल सररे ग्रूप से इस परकार से पकड़ा मैंने कहा ईश्य मसी मैंने जैसे ही वो ईश्य मसी का नाम लिया और उसने एक लड़ने पने उस गंडे पक्ती को खोलना शुरू कर दिया और मैंने इसे देखा और पहले जो सूचा में उसकी हाथ में देख रहा था फिस साथ हो गया और उसने उस हाथ को लेकर इस प्रकार से वो फ्टैलाने लगा और एक गॉक सी चिलाने लगा और जैसे ही यह काल यह कौरीया जैसे ही मैने इस अब्यक्ति को इस प्रकार से करते हुए मिट देखा मैं चिलाने की आवा़ सुनी